जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज की ट्रेणिंग का जो में मकसद है, ओ है कि हम क्रोजिंग एफेक्टिवली कैसे करें, आज की ट्रेणिंग में हम समझेंगे और सीखेंगे कि जो हमारे प्रोस्पेट के जो अब्जेक्शन होते हैं, जो सवाल हमसे पूछता है, जो भाने य कैसे दें उनके सवालों का जवाब हम effective तरीके से कैसे दें जिससे की हम जोइनिंग ले पाएं आज के सेशन की जो हाइलाइट होगी आज के सेशन का जो होगा होगा सब्सक्राइब दोस्तों एक बार फिससे आप सभी का हार्दिक स्वाकत है और मैं सुनील मान उमीद करता हूं कि आज का ये शेशन आपके लिए बहुत होने वाला है या तो बेचना सीख लो या बिग जाओ आज के जमाने में आज के युग में अगर आपको बेचना नहीं आता आज के जमाने अगर आपको सेल करना नहीं आता आज के जमाने में अगर आप बेच नहीं सकते हैं तो अल्टिमेटली आप बेचनस नहीं कर पाएंगे जो भी लोग बिजनस करते हैं किसी भी तरह के बि साल तक आपके साथ नौकरी करूंगा काम करूंगा जो काम आप मुझे देंगे मैं उसको फॉलो करूंगा और उसकी कीमत हम लगा लेते हैं और कीमत को हम कहते हैं सैलरी या तनखा तो अगर आप आज के जमाने में बेच नहीं रहे हैं तो मेरी बात शायद बुरी लगे आपको सुनके अगर आप बेच नहीं रहे हैं तो आपको बिकना पड़ेगा यानि कि आपको अपने time की अपने efforts की अपने knowledge की अपने skills की अपने experience की value लगानी होगी और उस value की according आपको salary करें लाइ FDP होगा जो हमा गुजारा तो हो जण siya कोई ऐसा इन्सान होगा जो अपना पने आप से नहीं कर पाता हो अपने आप से था उपना इन्सान होगा जो कुछ भी हम करने तो कर लेते हैं अपने जरूरतें जो मिनिम्मम जरूरते होती है rooms t पूरा कर लेते हैं कुछ भी करके नौकरी करके चोटा मोटा व्यवसाय करके लेकिन जो हमारे अकांगशाय होती हैं जो हमारी उमीदे होती हैं जो हमारे जो हमारे सपने होते हैं जो हम चाहते हैं लाइफ में वो सैलरी से नहीं हुबाता उसके लिए आपको बिजनस करना पड़ता है और बिजनस करने के लिए आपको रिस्क लेना पड़ता है और बिजनस करने के लिए आपको सेल्स करना सीखना पड़ता है चाहे आप सर्विसेस या प्रोडेट्स बेचें या आईडिया बेचें अगर आप ये अच्छी तरह से बेच पाएंगे तो आप बिजनस कर पाएंगे और आप बेच नहीं पाएंगे तो बिजनस करना असंभव है इवन नौकरी में भी आपको कुछ तो सील करना पड़ता है जब आप जोब के लि सेलरी कि ये मेरी नौलेज है ये काम मुझे आता है इतने साल का मेरे पास एक्सपिरेंस है और इसके बदले आप मुझे कम से कम इतनी सेलरी देंगे तो मैं आपके यहां पर जॉब कर लूँगा वहां पर भी हम अपना प्रोफाइल बेच रहे होते हैं अपनी नौलेज को जुँच लोग जगया काम करने आते हैं उनको अच्छी सैलरी मिलती मिलती आने कि मeurखते है और आप चाहते है कि आपकी मार्केड वेल्यू ज्यादा हो आपकी market value ज्यादा हो तो आपको अपने skills को upgrade करना पड़ेगा अपने जो knowledge है उसको बढ़ाना पड़ेगा आपके पास जो experience है उसको gain करना पड़ेगा जो जो काम आपको नहीं आते वो सीखने पड़ेंगे और सबसे important sales skill अगर कोई skill है जिससे कि आपकी value भड़ सकती है वो है sales skills अगर आपने sales करना सीखा तो आप सब कुछ सीख गए और इसने sales करना सीख लिया वो हर जगे काम्याब होने वाला है मैं बात करना था कि अगर आपको बेचना नहीं आता ने बेचना नहीं सीखा तो आपको खुद को बिखना पड़ेगा जो भी आपके पास knowledge है जो भी आपके पास skills है जो भी आपके पास experience उसके basis पे कोई ने कोई हमारी एक कीमत लगाएगा उस कीमत के बदले वो हमें salary ले और उसी से हमें गुजारा करना पड़ेगा मैंने आपको बता है कि कोई भी व्यक्ति जो इस दुनिया में पैदा हुआ है वो minimum skills के साथ में पैदा होता है उसके बाद उसका गुजारा तो होई जाता है कुछ नो कुछ करके नौकरी करके छोटा मोटा काम करके खेती करक सब के सब अपनी जीवी का तो कमा लेते हैं लेकिन जो सपने है वो अधूरे रह जाते हैं और वो सपने को पूरा करने का एक मादयम है सेफ शॉप बिजनस वाइए दोस्तों आज सेस करना सीखते हैं आज के दिन मैं आप सबसे इंपोर्टन चर्चा करना चाहता हूं वो य कि सेफ क्लोजिंग करने के सिक्रिट क्या हैं अगर हम लोगों को बिजनस बताते रहेंगे लेकिन उनको ज ela करा पाएंगे इसका मलब कही ने करना खेभास आपको डिच्छ करने की ऑब्जेक्ठ ने रिच्ट करने की तो अब depende करने की तो आप 10 में से चार या पाँछ को जो लिए और जब आक स्वेंस हो जाते है आपके पास नायप eszंग को ँदू हर व्यक्ति के वो आप अप्रोच कर सकते हैं और उनके सारी संकाओं का निवारण अगर आप कर सकते हैं यानि कि आप क्लोजिंग में और अब्जेक्शन हैंडली में अगर मास्टर हो जाते हैं तो फिर आप 10 में से 7 या 8 लोगों को जाइंग करा पाएंगे आज का जो ट्रेनिंग है उसमें आप सीखेंगे क्लोजिंग के स्किल्स और आज सीखेंगे कि अब्जेक्शन कैसे हैंडल किया जाए कुछ भी अब्जेक्शन हो तो उसका जवाब किस तरह से दिया जाए अगर यह आपने सीख लिया तो आपको कामयाब होने से कोई रोख की सबसे पहले सब्सक्राइब कि आप सही सवाल पूछे सब्सक्राइब करने के बाद यह पूछ लिया आपको कैसा लगा कैसा लगा यह सबसे खराब सवाल आप अपने किसी प्रॉस्पेक्ट से पूछ सकते हैं अगर इस बिसनस पे सबसे खराब कोई सवाल है तो है कैसा लगा वह कह सकता है मुझे अच्छा नहीं लगा मुझे समझ में नहीं आया तो उसके बाद फिर आप ऐसा हाय हो जाते हैं जो जवाब आपको मिलेगा अगर आप यह बोलेंगे कि आपको कैसा लगा तो यह सबसे खराब काम आप कर रहे होंगे और इनिशिली बिगिनिंग में हर फ्रेशर यह गलती करता है मैं भी करता था लेकिन अगर आप ट्रेनिंग अटेंड करते रहेंगे तो आप पता लग जाएगा कि आपको कौन से सही सवाल पूछने हैं अगर आपने गलती से पूछ लिया कैसा लगा तो आज के बाद आप यह सवाल कभी विद्थ पूछीगा वो सकता है हो वो सेल आपकी खराब हो गई ह हो तो आज के बाद आप वो सवाल पूछी जिसका जवाब देने पर वो जवाब मिले जो आप चाहते हैं आप ऐसा सवाल पूछे जिसका जवाब ऐसा आए जो आप चाहते हैं जैसे कि अगर आपने पूछा कि हमने आपको सेफ शॉप का शांदार बिसनस अपर्चुनिटी कफायी हमने आपको saived shop करे शांदा बॉड दिखाए इन में इसे आपको ज़्यादा अच्छा कॉन सा लगा सबसे अच्छा कॉन सा लगा तो हमने कपो मेzahl कर बिज्ंस बॉड है जादा अच्छा कॉन सा लगा या थो बिज्पन या उनको हमारे प्रोड बहुत अच्छे लगे और जो भी कहता है वही आंसर हमें चाहिए था अमारे प्रॉस्पेक्ट से तो सभी सवाल पूछेंगे तो आपको कभी माईस दिन ही होगी दूफरा अगर आप अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछें कि आपने जो भी उसने बताया अगर उसने कहा कि मुझे आपका बिजनस अपर्चुर्टी बहुत अच्छी लेगी तो उससे एक और सवाल पूछ लीजिए वैसा ही कि जो बिजनस अपर्चुर्टी हमने आपको दिखाई जो ह हमने आपको बहुत ही शांदर बिजनस प्लैन दिखाया गया आपको एक शांदर अपर्चुर्टी से अउगत कराया गया और हमने आपको बहुत सांदर सेफशाप के एक्स्क्लूजिव पूडट्स दिखाए इनको अगर आपको रेट करना हो तो एक से दस की बीच में आप आपको कम मार्स नहीं देगा अच्छे मार्स देगा तो वह भी जब हम उसके यह सवाल बूछते हैं कि इसकी रेटिंग कीजिए तो फिर से उसके दिमाग में वह सारे प्रेजेंटेशन और सारे प्रोडट्स और सारा अपॉचुनिटी और जो उसके जिंदिगी में क्यों क बताइए उसकी डिटिंग कीजिए तो जो अच्छे-ची चीज थी वहीं के दिमाग में आएग इगी कॉन सी तीन चीज सबसे अच्छी लगी यह सवाल पूछिए तो कॉन सी तिन चीज़े थी जो सबसे अच्छी थी और जब पाउज बार क्या होता है अक्सर क्या होता है बसंजन सब्hängण हैं हमें अप्रोच कैसे करना है ऐसे एक टाष कर लेते हैं हमारी जो अप्रोच अप्रोच होती हो अन्प्रोफिशनल होती है अंग नहीं पता चाहिएक उसके सामने बुदिनेज्स होg को पिश कर लेते हैं या कहीं बार ऐसा होता है कि हमें कोई एक्स्पिरिंस की होती है कि होती है थोड़ी धेर बात करने के बाद समझ जाता है कि जैसी सामने से बोलता है कि नेटॉःक मार्कटिंग ऑलाilit डारेट सेलिंग वाला बिजनस है तो हम अपने आप डिफेंसी हो जाते हैं हम घबरा जाते हैं कि यार इसको तो पता लगए डारेट सेलिंग है और हम इस बात से घबरा जाते हैं हम चौनक जाते हैं कि अब का जवाब दूं हम कहते हैं यह ऐसा वाला नहीं है वैसा वाला नह कई वह उस चाइब का है यह इस चाइब का कुछ नाम लेटेज़ेंट अच्छा आपको पता है अच्छा आप जानते हैं राइट सेलिंग के बारे में अच्छा आपको आइडिया है नेटोंक माकेटिंग का और यह बहुत अच्छी बात है सब कुछ बंद कर दीजिए कूल हो जाईए मुस्क्राइए और उससे पूछिए आप डाइट सेलिंग के जानते हैं यह तो बहुत अच्छी बात है क्या क्या जानते है थोड़ा से मुझे बताएट और उसके बाद उस को एंकरेश किसे बूखने के लिए आप चुप रही है बस उसको एंकरेश करते हैं से बारे में अच्छा आपको क्या क्या पता है है इंकरेश करते रही है जब वो बोलता रहेगा तो आपको कुछ दिर के बाद सम्स्में आ जाएगा कि अगर यह व्यक्ति जो मेरा प्रॉस्पेक्ट है जिसको मैं बिजनस कराना चाहता हूं यह अगर डारेट सेलिंग इसने पहले की है या इसने सुना है इसको पता है थोड़ा बहुत तो यह काम्याब क्यों नहीं हुआ यह आपको तुरूंत पता लग जाएगा तो पहले क्ल कोई बी असा सवाल पूचिए अपको कैसा लगा कब जोइन करें गैं कैसा लगा कऊने की जादा अच्छा लगा सबसे अच्छा क्या लगा तीन सबसे अची चीजे क्या लगई उनकी रेटिंग किस तरह से करना चाहेंगे आप से दस के स्केल के बीच में और उसके बाद अगर वो बोलता है डाइट सेलिंग है या वह है या ऐसा है या वैसा है तो डिफेंसिव मत हो जाइए घबराइए मत चिंता मत कीजिए बस अपना प्रेजेंटेशन वहीं पर क्लोज कीजिए अपना लैप टॉप बंद कीजिए आप लिए जानते हैं और उसके बाद उसको एंकरेज की जी बोलने के लिए जितना ज़्यादा ओ बोलेगा उतना आपके लिए आसान हो जाएगा उसको जोइंग कराना जिन लोगों को डारेट सेलिंग के बारे में पहले से पता है इसका मतलब अच्छा प्रोस्पेक्ट है व्यक्ति कुछ तलास रहा था व्यक्ति कुछ एक्स्टा ओर्डनरी करना चाहता था उसके सपने बड़े बड़े थे बले ही पूरे नहीं वे लेकिन वह व्यक्ति अंबीशियस है तो आपके लिए वह बहुत ही अच्छा प्रोस्पेक्ट है बिल्कुल मत घबराएगे अग यहां पर कैसे अंगिरत उधारन है जिन्होंने पहली पारी में कुछ नहीं किया और तीसरी बार आके उन्होंने तहल का मचा दिया उन्होंने चक्के चुड़ा दिया सबके तो घबराएगे मत बहुत ही अच्छा प्रोस्पेक्ट है जैसे मैं आपको बताया कि अगर वह ब बाद में क्लोजिंग के टाइम पे आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपने ज्यादा नहीं बोलना है ज्यादा सुनना है सेलिंग एक कला है और इस कला में बोलना कम होता है और सुनना ज्यादा होता है बहुत सारे li बन करते हैं वे तुक की बाते कर रहा था और मैने टोस्किं बंकर दी अगर आपने बोलती बंकर दी इसका अलब आपने सेल्ज को सुनना नहीं चाहता है वो humiliate feel करता है, वो insulting feel करता है, उसकी ego hurt हो जाती है, ऐसे में वो अच्छा decision कभी भी नहीं लेगा, आपके favor का decision कभी भी नहीं लेगा, आपने सुनना ज़्यादा है और बोलना कम है, अगर आप ज़्यादा बोलते हैं, तो आप selling नहीं कर पाएंगे, आप सुनते ज़्यादा है तो आप अच्छे salesperson बन पाएंगे, अच्छे leader बन पाएंगे, तो पहली चीज़, अगर आपका prospect बोलता है कि उसने join किया था, उसने काम किया था, उसने ये किया था, वो किया था, जिस जिन सवालों से हम घबरा जाते हैं, जैसी वो बोलता है, direct selling तो नहीं है, ये network marketing तो न क्या होती है, आपको पता है कि direct selling कमनिया काम कैसे करती है, आप जानते हैं कि direct selling में कितना potential है, आप जानते हैं कि यहां से कितना पैसा कमाया जा सकता है, ये कितनी बड़ी opportunity है, ये तो बहुत अच्छी बात है, उसको increase किजिए, उसको बार-बार increase किजिए, और जैसी हो रुक आपके सामने रो देगा, तो उसका जो conclusion निकलेगा, उसका जो summary होगी, जो भी यो कुछ बोल रहा होगा, उसकी summary क्या होगी, पहली चीज तो ये कि उसके कोई गलत कमनी जाइन कर ली, कोई ऐसी जाइन कर ली कमनी, जो कि direct selling थी ही नहीं, वो सिर्फ कोई money circulation वाली कमनी थी, ज उसको direct selling में डालके उन्होंने पैसे कटे किये, और ओक कमनी गायब हो गई, वो directors कायब हो गई, तो शायद या तो आपके prospect ने कोई गलत कमनी जाइन कर ली है, दूफरा कायन क्या हो सकता है, कि उसके senior जिसने उसको जाइन कर आया था, उसको जो introducer था, वही fraud निकला, वही न mentor था, उसी ने कमनी छोड़ दी, उसी ने business छोड़ दिया, वही घर पे बैठ गया, उसी ने हार मान ली, उसी ने कुट्टे टेक दिये, अब अगर senior ने कुट्टे टेक दिये, तो विचारा है नया नया आदमी, एक fresher कैसे काम कर पाएगा, तो या तो कमनी खराब रही होग या उसका applying, उसका introducer, उसका sponsor, या उसका mentor, जोसका senior leader, जिसकी guidance में हो काम कर रहा था, या तो वो निकमा निकला, उसने कमनी छोड़ दी, या बिजनस ही छोड़ दिया, या फिर एक काम होगा सकता है, कि आपके prospect ने कामी नहीं किया, तीसरा कार्ण क्या होगता है, कि आपके prospect कि लोग safe shop का नाम लेंगे, मैंने safe shop जोइन किया था, फिर kिसी leader का नाम लेंगे हो, कि मैंने उसके साथ में काम किया था, आप दीखेंगे हो leader कामयाब है, लेकिन क्योंकि इसने ही अपनी तरफ से अफ़र्ट नहीं लगाए इसने मेहनत नहीं की काम नहीं किया तो डेफिनली कामियाब तो नहीं हुआ होगा तो कंक्रीजिन क्या है अगर को डे इरस डे बिजिटी इसकी जो तकलीफ है थोड़ी सुन लीजीए अपना कान उसको दे दीजिए शांती से और जब वो बोल लेगा सब कुछ कह लेगा, तो आपको conclusion क्या मिलेगा? मिचोड क्या निकलेगा? या तो उसने गलत कमनी join की है या उसने गलत लोगों के साथ में join किया है या उसने खुदने काम नहीं किया है. और अगर ये तीनों कोई है इसके लाव को और रिजन हो नहीं सकता और यही रिजन है, तो आपके लिए बड़ा असान है उसरा को जॉइंग कराना उसके समझाना कि अगर कम्णी घलती तो आप पर अप्लाइन ईसलो अगर आप यह है कि उसने काम ही नहीं किया उसके समझाई है कि देखियो कहीं पर भी thoroughly पैसा पाले की लिए किरutive संद्व之前 कि विए अब रिजियर को व्ह foul ईसकी कर लीजिए जोण करा लिजिए एक है और चीज है जैसे गया कि पताज है एक यह हमारे विद्वस में आता है किसी के सामने बिजद्पाने को यह फिन और के बिजए करता तो इसा तो नहीं है आ और अभी यह तुमना कर रहा है जोइन करने से हम घहबरा जाते हैं अगर कोई बी अब्जेक्शन है तो वह रिजेक्शन नहीं है उसकी शंका है, वो कुछ पूछना चाहता है, वो अपनी बात रखना चाहता है, तो प्लीज ध्यान रखे इस बात का, कि कोई भी औब्जेक्शन रेज करता है, तो घबराना नहीं है, चिंता नहीं करनी है, कोई बात नहीं है, आप सही रास्ते बजा रहे हैं, अगर अब्जेक्शन है, तो बहुत अच्छी बात है, अब्जेक्शन है, तो क्या है, यह सेल्स का प्रोसेस है, कि अगछ बोलता ही नहींगे त तक और प्रोस्पेक्ट बोलता है तब तो अच्छी बात है अगर बोलता है तोम जबनी बात रखता है अपनी बात खुलकेद एक अपस करता है कुछ Vice up करता है तो ये तो अच्छिशी बात एक प्रॉसस है अगर एक लड़की की शादी वी है जहां से समझ dressage को अगर एक जी घराब रहता है उसको साथ चक्टर आ सकते हैं उसकी बॉडी का शेप थोड़ा सा बदल जाता है उसको पेन होता है बच्चा तकलीफ करता है पेट के अंदर यानि कि एक और जो प्लेग्डेंट है उसको बहुत सारी तकलीफ होती है अगर तकलीफ हो रही है इसका वलब ब चा onlar है और जानते हैं कि है और प्रोस्पेक्ट वहारे तो यह सारी चीज़े स्वाल तो घबनाना नहीं है यह सेल का एक प्रोस्पेट है राइट तीसरी चीज, अगर कोई prospect ऐसा है, जो चुपचा बैठता है और आप से sign up करता है, payment देता है, और असानी से join हो जाता है, कुछ नहीं raise करता, कुछ भी सवाल नहीं करता, कुछ भी बाते नहीं करता, असानी से आप उसको join करा लेते हैं, तो आप समझ लीजिए, ऐसा prospect असानी स बिजनस से भार भी हो जाएगा, जो prospect असानी से join हो जाते हैं, बिना किसी objection के join हो जाते हैं, बिना किसी doubt किये, बहस किये, बिना कुछ तरक विदरक किये, असानी से, असानी से join हो जाते हैं, वो असानी से बिजनस से भार हो जाते हैं, तो अगर कोई join कराना मुस्किल है, मु तो अगर किसी अप्रोफेशनल वेक्ती ने अगर मुझे अप्रोच किया होता जिसको नहीं थी या उसके साथ कोई ऐसा वेक्ती नहीं आया होता जो एक्सपिरिस होता तो मैं कभी भी डायरेट सेलिंग बिसनस में नहीं आता मेरा जोइन्ग करना जितना मुच्किल था अब मुझे इस मिड्रोफे निकालना उससे कई ज्यादा मुस्किल है मैंने जोइन्ग करने में बहुत कुछ सोचा था बहुत कुछ स्वह नख't नकुनध काया थे अन को दातों चने दातों तले चने दबाने चमाने पड़े होंगे क्या बोलते हैं बहुत मुझकिल रहा हुँ उसके लिए मुझे जोइंग कराना इसलिए आज तक मैं ठीक हुआ हूँ अगर मेरी क्लोजिंग हमारी कमनी के आधरनिय डिरेक्टर रज़त औरमा सर ने ना की होती ऐसी जबदस पर्सणल्टी से मुझे ना मिलवाया होता रजसर जैसे गजब की परसणल्टी से अगर मेरा इंट्रॉडक्शन ना हुआ होता उनने अपने रूम में बढ़ा के मेरी क्लोजिंग ना की होती तो मैं कभी शाद ज़ोइन ने करता क्योंकि मेरी closing एक ऐसे व्यक्ति ने की थी जिनकी सकल देखके जिनका नाम सुनके जिनकी फोटो देखके जिनको मैसूस करके दूर से भी हम motivate हो जाते हैं उनकी ऐसी गजब के personality है अगर वनोंने मेरी closing ना की होती तो मैं safe shop business में नहीं आया होता अगर कोई व्यक्ति जोइन करने में टाइम लगा रहा है वक्त लगा रहा है तो इसका मतलब वह आपके साथ काम करेगा लंबे समय तक आपके साथ काम करेगा लेकिन जो आसानी से जोइन हो जाता है वह असानी से business को छोड़के भी चला जाता है बहुत बार ऐसा होता है कि हम प्रास्पेक्ट के सवालों से हम इरिटेट हो जाते हैं वो कुछ ऐसी बेहुता बाते बोल देता है हम जानते हैं बाते जो बोल रहा है वो बेवकुफ वाली है हमें पता है कि जो उसके सवाल है वो बचकाने है हमें पता है कि व्यक्ति जानबुज के इस तरह के बाते कर र तो यही तो चाता था वो कामियाब हो गया हरम फेल हो गए ऐसा कभी भी नहीं करना है अगर कोई आपको जानबुज की इरिटेट करने की भी कोसिस कर रहा है तो भी आप स्माइल कीजिए चीरफुल रहिए चिंता मत कीजिए दिखाईए मत आपके चैरे पे भले ही आपको मैं रिपीट कर रहा एक बात को जो स्माइल है वो आपके बिजनस में सबसे इंपोरेंट चीज है स्माइल जो है उस सबसे गजब का टूल है और यह मैंने पसनली फील किया है मुझे दो बार मौका मिला है श्री श्री रवीशंकर जी को होस्ट करने का एक बार सोभाग्य मे और एक बार आशिरुवाद में दोनों बार इंद्रागंदी इंड्रोश्रीडीम में हमें मौका मिला एक बार उन्होंने जब बगवत गीता को लाउंच किया और दूफरी बार जब उन्होंने संपूर्ण हनुमान लाउंच किया हमर लिए किसमत से मुझे मुझे मौका मिल करीब आने का उनको होस करने का उनके स्टेज बें मिलने का और उनसे एक शॉल जो उन्होंने मुझे प्रिजिन किया यह बहुत ही लक्षी मैं अपने आपको मानता हूं और मैं उनका कोई कोई हार्ड कॉर फोलोवर नहीं था पहले मैं उनके बारे में ज्यादा जानता नहीं था मैं उनके कोई हार्ड कॉर फोलोवर भी नहीं था अब भी उतना हार्ड कॉर नहीं हूं लेकिन मैं देख रहा था उनको अब्जर्व कर रहा था मैं जानना चाह रहा था कि इस परसनेलिटी के अंदर ऐसा क्या है कि इनको दुनिया भर के करोड़ों लोग करते हैं करोड़ों लोग अरब पती खरब पती लोग बड़े से बड़ा व्यक्ति इनकी बात को सुनता है ध्यान से सुनता है और इनकी से मिलना चाहता है इनके करीब आना चाहता है इनके अंदर क्या है इनकी पसनेल्टी ऐसी क्या चीज है जिसकी वैसे यह आदमी इतना popular है, इतना successful है, यह personality है क्या, और मैंने देखा, दोनों बार गंटा बर हमारे बीच में रहे, देड़ गंटा, दो गंटा हमारे बीच में रहे, और मैंने एक चीज को मैसूस किया, कि उनके चेहरे से smile ही नहीं गई, कवी भी, पीचे से लोग चिला रहे थे, कि मुझे आवाज नहीं आ रही, तो जोर से बोलिये, माइक में कुछ दिक्कत थी, मैं देख रहा था कि कुछ दिक्कत हो रही है, लेकिन उसके बावजूद भी मैंने नोटिस किया, कि श्रीशी सब्रीशन कर जी, इतने cool and calm थे, बिल्कुल हस रहे थे, बिल्कुल इरिटेट नहीं हुए, उनको बिल्कुल गुस्ता नहीं आया, वो बिल्कुल इस बात से नाराज नहीं हुए, कि आपने sound system ठीक से क्यों नहीं लगाया, उसमें दिक्कत बीच में कैसे आगे, वो बिल्कुल उनको कोई चिंता नहीं हुई, वो आराम से आपके चेहरे पे उखुशी, वो अगर किसी को दिखाई देती है, तो लोग आपके साथ जोइन करेंगे, अगर आप मुझ लटकागे बैठे रहेंगे, दुखी आतमा बनके रहेंगे, देदाज बनके बैठे होंगे, तो आपके साथ कौन जोइन करेगा, सूचिए. अगर उसके बावजुद भी कुछ भी हो रहा हूँ उसके बाद भी आगर आपके चैरे पे स्माइल रहती है आप चेरफुल रहते हैं तो कभी भी आपका प्रॉस्पेक्ट आपको छोड़ना नहीं चाहेगा पूरटेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट आरेग्टिव के साथ लोग करना जाते हैं हाँ उनकी सोच में उनके साथ नागारग में सोच के लोग ही जान करते हैं इसलिग कुछ बी सवाल पूछता है उसके कुछ भी अब्जेक्षेंस होते हैं डारेक्टली आंसर मत कीजिए तुरंत आंसर मत कीजिए उसने बोला मेरे पास टाइम नहीं है और आपने बोल दिया अच्छा तु कौन सा इतना बड़ा रास्टपती लग रखा है प्रदानमती लग रखा है जो तरे पास टाइम नहीं है क्या होगा उससे उसकी इगो हट हो जाएगी अगर उसे बोला मेरे पास पैसे नहीं है और आपने बोल दिया अच्छा फिर कटोड़ा ले भीख मांग ले तो क्या हुआ क्या कभी भी वह जॉइंग करेगा आपने जवाब तो दे दिया उसकी बोलती तो बनकर दी लेकिन क्या जैगी तो कभी भी डिरेक्ली आ मेहंगे हैं शायद हो सकता है मैं आपकी फिलिंग सी कदर करता हूं मैं जाना चाहता हूं कि आपको प्रोड़ट महंगे कैसे लगे आंसर मत कीजिए कौन सा प्रोड़ट आपको ज्यादा महंगा लगा हो सकता है मैं आपकी बात को एंडोर्स करता हूं हो सकता है घबराये मत चीर्फोल रहे जो भी वो बोलता है तुरंद आंसर मत दीजिये यह मत कहिए तुरंट जवाब देने की बजये रुकिये, होल्ड कीजिए, मत किजिए, तुरंद आंसर मत किजिए उल्टा क्या कीजिए, उसकी बात को value दीजिए, हर आदमी value चाता है, उसकी बात को value दीजिए, उसकी बात पे agree हो जाईए, सहमत हो जाईए, और एक काम कीजिए, एक notepad लीजिए, pen लीजिए, और उसके जो भी सवाल है, लिख लीजिए, notepad लीजिए, tools लीजिए, जो भी आ क्या होता है जब आप लिखते हैं जब उसकी बात को नोट करते हैं उसकी बात को ध्यान से सुनते हैं तो उसको अपनी एहमियत समझ में आती है आपको पता है कि बकवास है लेकिन आप उसको वैल्यू दे रहे हैं जब आप किसी को वैल्यू देंगे तो आपको वैल्यू अपना दिखाने के लिए कि मुझे भी कुछ नॉलज है मैं भी कुछ जानता हूं उसके लिए बाते करते हैं तो उनका के लिए कुछ बोलते हैं तो accept कर लीजिए जरूरी है कि उसको लगे कि जो भी उसे बोला है उसको आपने ध्यान से सुना है बैकेट में लिखा वो नीचे Theatrix Theatrix मतलब दिखावा करना आप कम से कम दिखावा कीजिए बले हिए आपको लग रहा है कि बकवास है लेकिन आप दिखावा कीजिए इस बात का कि दिखाइए डेमुस्ट्रेट करके हाँ बिल्कुल आप कह रहे हैं कि आपको यह प्रॉलम है मैं समझता हूं मैं इसके पर बात करूंगा आपसे मैं इसके साथ इसके लिए आपके साथ करूंगा फीक है मैं आपकी संका करने की कोसिज करूंगा वेरी गुड कर लीजिए उसके बात को इसको बोते दिखावा करना एक्टिंग करना तो आप उसकी बात को बहुत चDown इतर से सुन रहे हैं समझ रहे हैं और उससे आप सहमत है कि अगर और आपने पर्रास्पेक्ट के साथ आर्गुमेंट मत खीजियों अगर आप आप समवाद में जीतना चाहते हैं तो आप सेल्स में हार जाएंगे अगर आपने कोसिस की आर्गुमेंट जीतने की तो आप सेल्स हार जाएंगे आप प्रॉस्पेट को हार जाएंगे आप प्रॉस्पेट को खो देंगे आप बलही जी जाएंगे आर्गुमेंट लेकिन प्रॉस्पेट को खो देंगे सेल को खो देंगे कि देखिए अगर आपको जज के साथ बैस करनी है जज के साथ आर्गुमेंट करना है बिंग्स को इरिट्रेंगे आप जज के साथ और नहीं करते ना और हमारे केस में जज कौन है उसने जोइंग करना है नहीं करना है किसके हाथ में है यह हमारे हाथ में नहीं हमारे प्रास्पेक्ट के हाथ में है अगर जोइंग करना चाहेगा तो ही जोइंग करेंगा ना जबसी तो आप नहीं कर सकते ना उसी गन पॉइंट पर नहीं लगा सकते है पिस्टिल कि पैसे नि को है उसको अगर हमने हड कर दिया तो कभी भी हमारे साथ जयन नहीं करेगा इसलिए कभी भी प्रॉस्पेट के साथ आर्गुमेंट कीजिए मत कीजिए आर्गुमेंट अगर आपने किया तो खराब कर देंगे आप आर्गुमेंट जीत सकते हैं लेकिन दिल नहीं जीत पाएं राइट? नेक्स्ट बहुत बार ऐसा होता है कि जो आपके prospect के जो real issues है ना जो उसके real concern है जो उसको real problem है जो उसको real दिक्कत है ना उसको छिपाने के कोसिस करता है जैसे example के लिए आप बच्चपन में याद कीजिए जब आप school जाते थे वो सपल में वो ना किया और आपको दर है कि स्कूल में जाओंगाँ जख होगा हम ये नहीं बत आता है अज मेरे पेड़ में दर्थ है आज मेरे सिर में परणा दर्थ है और मुझे से क्शुछ पटाई होने का रखर है मुझे चक्कर आ रहा है है चकर नहीं आ रहा प्रॉलम नहीं है तर्क Warriors क्षिपाने की कोंसित करता है और उसको छिपाने के लिए कुछ और सामने रुख देता है, जिसको हम camouflage बोलते हैं, आपने देखा ना, आर्मी की लोग फूल पत्ते वाली कुछ green सी कलर की uniform पहनते हैं, ताकि जब वो जंगल में हो, जब वो actual field में हो, तो वो दुस्मन को दिखाई ना दे, तो दुस्मन को न दिखाई दी, इसलिए हो camouflage dress पहनते हैं, वैसे ही उसकी weakness, जो उसकी कमजोरी है, जो उसकी problem है, वो आपको न पता लग जाए, इसलिए हो कुछ उनकुछ बहाने बाजी करता है, कुछ और सवाल लगता है, वो आपको divert करने की kurses करता है, रियल प्रॉलम से, तो जो उसकी real problem ह वो ना बताके आपको कुछ fake issues बताता है, जो जूट है, जो उसकी diversionary technique है, तो उसमें कभी फसीय मत, और जब हम directly उसके सवाल का जवाब देते हैं, मैंने बताया थोड़ी देर पहले मैंने आपको बोला, कि आपका prospect कुछ भी बोलता है, उसका direct answer मत दीजिए, उसका तुरंट answer म समझने की कोशिस कीजिए कि problem कहां पर है, जब सही problem आपको पता लग जाएगी, तो उसके बाद में आप उसका सही निवारण कर पाएंगे, मैं आपको एक और example से समझाता हूँ, मैं Air Force में था, आप मैंसे काफी लोग जानते हैं, और Air Force में मेरे जमाने में भी, हफते में ए परेड ना करनी पड़े, इसलिए सबसे ज़्यादा लोग बिमार होते थे परेड गाले दिन, मंडे को, और वो डॉक्टर के पास बहुंचाते थे, इमें ही तेवित खराब है, अब डॉक्टर को पता है कि बाकी दिरों में मरीज कम आते हैं, और समभवार को मरीज भहुत परेड तेवार के पास आया है, डॉक्टर उससे पुछ है च्वहार को तकलीफ है, तो मरीज को सोच के जाता था, कुछ ने कुछ बिमारी बताऊंगा उसको, और सिर्द्द की दवाई नहीं देता था, यह डॉक्टर क्या बोलता था, अच्छा, च्छिर्द्द्रद्र के अब डॉक्तर ये बात अच्छी तरह से जानता है कि सिर में भी धर्द है पेड़ में भी दर्द है और अ अपस में कोई इनका मिलाव नहीं है इसको प्रावलम क्या है कि उसको परेड से पचना है तो ऐसे व्यक्ति को दवाई तो उसको डबल कराते थे लेकिन कुछ जो है एक्स्पिरेंस लोग होते थे ना तो जो समझदार लोग थे वो बोलते थे यही एक तकलीफ है इसका मेलोग हो सकता है तो ऐसे में दवाई देता था तो जब प्रस्पेक्ट बार बार अपने सवाल बदलता है बार बार अपने इश्यूज डिफेंट चेंज करता रहता है तो समझ लीजी को भने बाजी कर रहा है लेकिन अगार आप तुरंत आप जवाब देते रहेंगे पहले आप उसे बोला कि इसलिए मैंने बोला कि जो रियल इश्यूज है वह अलग होते हैं और जो बोल रहा है वह एक्चल में कुछ होड है उसको बचाने की कोशिज कर रहा है रियल इस्यूज से बचना चाहता है अपनी कमजोरी बताना नहीं चाहता आपको इसलिए तुरंत जवाब मत दीजिए ट्रांसर मत कीजिए इस्टेड अला हामसे उसकी बातको सुझिए समझ ये और जानने की कोशिजिए कि इसको प्र्लंब क्या है जो अक्ष़ प्रॉलम होते है उपकूछ और ब्हाने ना Caribbean हो इसका नाटख यह हुए अगर कोई बोल्ता है कि उसको टाइम की ही दिक्कत है कि पस टाइम की रिंप करके बाद ऐसे पहोत सारे मुझे इसको अनुच Only इस कॉछ भागे कर टिशू है यह जूल है बात करके उससे लेकिन एक ही सवाल पर राघ जाता है एक ही जगे उढ़ जा रहता है तब आपको जवाब देना है कि हां सर मैं समझ सकता हूं कि आप बिजी है मैं जानता हूं और बिजी होना तो बहुत अच्छी बात है हमारे बिजनस पर वही लोग कामियाब होते हैं जो लोग निकम में हैं जो खाली बैढ़ रहते हैं जिनको पास कोई काम ही नहीं है उनका सर्कल भी तैसे होता है निकम होगा जो आदमी कुछ भी नहीं करता है चाहली ब बुगे और जो आदमी busy है busy है इसका मुलब हो कामका आदमी है मेंधिया वह कमाना चाहता है वो इस पर भी जाता है और अाप आप बब्लाइसे तली टाज है जो बिजी हों ہं सुच के देखी सर अगर आपके पास थोड़ा सा vamos उनकाल पाएं और आप यहां से पाट टाइम में थोड़ा सा काम निकालके आप अच्छी टीम बना लें ऐसे लोग वी तो टाइम आपकी तरह ही देदे तो कुछ टाइम आप देंगे वो लोग जिनको आपने कराया है और दो दो गंटे आप लगाएंगे दो दो गंटे वो ल तो फिर शायद आप सोचने के लिए मजबूर हो जाएंगे आपको कितना अच्छा लगेगा जब आपको पार्ट टाइम काम करके ही अच्छी खासी इंकम आजए तो थोड़ा सा टाइम अगर आप निकाल लेंगे जो आपका वेस्ट हो जाता है जो आप तीवी देखने में अ मेरे पास पैसे नहीं मैं लेगे घुटम हो सकते हैं अग्र उसका एक ही प्राॉलॉम है कि हो करता ढ़का है नहीं को ही झालप में है उसके पास पैसे नहीं है, ऊघर किसी की पास पैसे नहीं है, तो मैनेज तो कर सकताथ, उसके घरवालों से गार वालों से नहीं हो, तो पैसे हैं लेकिन वह भानेवाजी कर रहा है या फिर सच में नहीं है तो कहीं से मैनेज कर सकता है और अगर मैनेज भी नहीं कर सकता तो इसका मालब वह प्रॉस्पेट ठीक गलत है तीसरी चीज बहुत बार लोग बोलते हैं कि प्रॉडट्स आपके महेंगे हैं उसके दो कारण होते हैं आपने प्रेजनटेशन ठीक से नहीं किया होगा तो लोग नहीं सामने रखते ही नहीं है सकता है कि आपने उसको सही तो बताया हूँ आगर सोच के देगे और अगर किसी प्रोस्पेक्ट को हमने वेबसाइट पी ले जाकर उसका सारे के सारे पूर्ट दिखा दिए तो सवाथ सो डेट्स पूर्डट है उससे भी जाना है इक पूर्डट्स को क्या समझ बाएगा ची तरह से और जब उसको भाना बना रहाएं तो क्या करेगा कोई भी राध प्रॉडेट को पकड़ को बैठ जाता है और उसके साथ आर्गुमेंट साथ हो जाता है तो आपके प्रेजनटेशन में करबढ़ है सोचके देखिए जब आपके इक किसी शौप पे जाते हैं जब आप किसी शॉप पर जाते हैं मैं इसके बारे में थोड़ा देर से चल्चा करूँगा एक और मैं दुबारा आऊंगा इस पर एक और एक्सक्यूज होता है का स्टमर का गेस्ट का प्रॉस्पेट का कि मुझे थोड़ा टाइम दीजिए सोचने के लिए यह जो प्रॉस्पेक्ट है ना यह थोड़े से मुश्किल वाले होते हैं यह बहना बना के निकलना चाहते हैं यह कोई ने कोई यह बचकर निकलना चाहता है इसलिए बोल रहा है कि मुझे थ्रणा सटाइम दीजे सोचने का और अगर आप उसकी जहां से में आ गए तो बचके निकल जाएगा तो आपको समझना है कि आपको ठंगाना चाहता है कई पार ऐसा होता है गैस बोलता है कि मुझे अपने घर में कंसल्ट करना है या मुझे किसी से सला लेनी है मैं कुछ लोगों से बात कर लेता हूं मैं अभी कुछ लोगों से बात कर लेता हूं चर्चा कर लेता हूं फिर मैं आपको बताऊंगा तो फिर आपको समझाना है उसको ABC सिस्टम कि सर अगर आप ऐसा करेंगे तो कभी भी कामियाब नहीं हो सकते क्योंकि अभी आपको नॉलेज कम है आपको एक्स्पिरेंस नहीं है किस तरह से उसका अप्रोच करना है आपको पता नहीं है और अगर आप ट्राई करेंगे तो उसको आप समझाईए ABC सिस्टम कि देखिए हमारे बिजूस में कामियाब होने के तरीका यह है कि A होते हैं senior, B होते हैं fresher और C होते हैं हमारे guest अभी आप C है, C से आप B बनिए, फिर आप training लीजिए, senior की help लीजिए और देरे-देरे आपको knowledge हो जाएगी, आपको experience हो जाएगा और फिर आप independently ये business कर पाएगे, तो आप उनको ABC सिस्टम से जाएगे, लेकिन मैं फिर भी बता रहा हूँ कि ये सिर्फ भानेवाजी है, कई बार होता है कि वो बोलता कि मैं अपनी वाइब से पूछ की बताऊंगा, कई बार ऐसा होता कि आपने किसी लेडी को plan दिखाया और वो कहती है, मैं आपने decision maker को plan नहीं दिखाया, अगर एक housewife है जो खुट decision नहीं ले सकती है, housewife भी खुट decision लेती है और in fact धर के maximum decision housewife ही लेती है, लेकिन कुछ cases में ऐसा हो सकता है कि वहाँ पे उसकी चलती नहीं है, उसकी सास की चलती हो चायद, या उसके ससुर जी की चलती है, उसके husband की चलती हो, कई बार ऐसा होता है कि आदमी शो करता है कि मेरी चलती है, तो आपको अच्छल में पता करना है कि घर में चलती किसकी है, decision कौ extrapol लेता है, कई बार ऐसा होता है स्ट्युट दिखाते लेकिन उनके पैसे नहीं होते हैं तो जो सूसता है यार मैं कर तो लूँ लेकिन मुझे अपने बच्चों से पूछना पड़ेगा तो आपको decision maker के साथ में बैठके plan दिखाना है तो plan दिखाना से पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि decision maker कौन है फैसला कौन करेगा पैसे किसके हाथ में तीजोरी चाबी किसके पास में है पैसा किसके पास रहता है फैनल decision कौन लेगा plan उसको दिखाना है उसको आप नहीं जानते हैं तो भी आप कहिए कि उनके साथ बैठके बात करेंगी इसके अलावा कई बार लोग बोलते हैं कि मैंने इस company में काम किया था मैंने उस company में काम किया था और मैं fail हो गया मैं कामयाब नहीं हो पाया वगरा वग किया कैसे काम किया क्या experience रहे आपके आप तो जानते हैं selling के बादने में आप तो समझते हैं कि इसमें कितना potential है उसको appreciate कीजिए और उसके बाद कुछ सवाल कीजिए उससे जब बोलके थक जाए जब आपना सारा गुबार निकाल दें उसके बाद कुछ सवाल पूचिए उस इसे बायर जोइन करते हैं यानि कि सिर्फ पूडट खरी लिते हैं उनका intention होता ही नहीं क्यों बेचा चाते हैं उसको समझाईए कि seller क्या होता है जिसको sales करना आता है seller वो होता है जो sales के लिए effort लगाता है और बायर वो होता है जिसने सिर्फ जोइन कर लिया पे किया उसका प्रड़ उसके पास आया उसने इस्तिमाल किया रख लिया या किसी को गिफ्ट दे दिया और भूल गया तो सिर्फ बायर था तो बायर तो मार्केट में बहुत सारी चीज़े खरीदते होंगे लेकिन क्या बदले में कुछ उमीद करते हैं कि आपको पैसा आएगा बायर को तो सिर्फ यह उमीद होती ही कि जो प्रेट में खरीद रहा हूं उसको में इस्तिमाल करौंगा वो सही वैल्यू का प्रड़ट है और रोक्राब हो जाये तो उसकी सर्विस काौं करेगा उसके आकटर सेल सर्विस कैसी रहेगी उसकी गारेंटी वारेंटी कैसी है बस उसको तो आप अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछिए कि जब भी आपने पहले काम किया था जोइन किया था तो आप वहाँ पर बायर थे या सेलर थे ठीक है अगर बायर थे तो इसका मेलब आप खुछ थे आपने जो खरीदा आपको मिल गया और अगर आप सेलर थे तो फिर पूछि तो ट्रेडिंग में तो गया ही नहीं या ट्रेडिंग तो होती नहीं थी उससे एक और सवल पूछी कि आपने सेल्स स्किल्स सीखने के लिए क्योंकि सेल्स एक स्पेसिफाइड स्किल है बहुत ही शांदा स्किल है बहुत इंपोर्ण स्किल है तो सेल्स की कला सीखने के कि आपको आंपने किताबे कैटाब पड़ी कुछ किताब पड़ी कितनी दिंतक आपने कितनी दिन साइज पूछिए क्योंकि मैंने आपको पताया था कि अगर उसने काम किया है मैनत की है और कामियाब नहीं हुआ तब तो आज आप उसको आप प्रोच कर रहे हैं तो कारण क्या होगा या उसका अप्लाइन निकमा होगा या फिर उसने खुझ से मैनत नहीं की हुगी तो उसको ब्लेड करने की में बजाए कि हाँ आपने गलत कमणी जोइन कर लिए थी आप गलत जगे चले गए थे आपको पता नहीं था कोई बाद नहीं या आपने गलत आदमी के साथ जोइन कर लिया था, या गलत टीम में जोइन कर लिया था, लेकिन अभी आप सही जगे पर आए हैं, उसको समझाईए PPP, किसी भी डायेट सेलिंग बिसनस में काम्याब होने के लिए 3 P भड़े इंपोर्ण होते हैं, अगर कोई भी डायेट सेलि हैं, पीपल जो आपके टीम में लीडर हैं, पीपल वो जो कमनी को चलाने वाले हैं, अगर कमनी को चलाने वाले लोग फ्रॉड हैं, तो कमनी नहीं चलेगी, आपके लीडर्स अगर फ्रॉड है, या निकम्मे हैं, तो आप नहीं कमा पाएंगे, आपको स्पांसर अगर निक लोगों को से लेते हैं जोइंड करते हैं तीसी चीज किसी को भी देखने चाहिए वह है बिजनस प्लाइन में सफिशन मार्जिन है जिससे कि आपको आपकी सेल्स के उपर धंका इंसेंटिम बिल जाए लेकिन उनके अंदर मार्जिन भी होना चाहिए जो मार्जिन से आपको इंकम मिलेगी कमिशन मिलेगा जिससे कि आपकी महनत का आपको पूरा-पूरा मुआज़ा आपको मिल रहा होगा तो ऐसी चीज़े देखनी चाहिए तो आप समझाईए कि पीपल और प्लान ये तीनों द और पीपल भी बहुत शांदार है और उससे और अला मैंने बने बता है कुछ डारेट सेलिंग के बारे में बताना पड़ेगा उसको समझाना पड़ेगा कि यह कितनी बड़ी इंडस्ट्री है और यह कितनी बड़ी होने वाली है इस इंडस्ट्री में कैसे कैसे लोगों ने कैसा कासा कमाली है यहाँ पर इस्टिमनी बड़ी इंपोर्ड है यहां पर आपको एक्जाम्बस देने पड़ेंगे लोगों की कि देखिए किस ने कहां से कहां तक का सफरते किया है तो इंडस्ट्री पर भरोसा जगाईए कुछ लोगों को खुद के उपर भरोसा नहीं होता इंडस्ट्री ठीक लेकिन उन सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करें चीए तो आप काम्याब हो सकते हें आपके अंदर करूंगा मैं आपको घ्रकों करूंगा इस बिसनस को कीजिए है उसißt जो कारण होता है कि वह आपके ऊपर भरोसा नहीं करता जो इंट्यूसर है जो आपके ऊपर भरोसा नहीं करता उसके ऐपने आपको चेंज किजिए अपने बीट को चेंज कीजिए चीरफल नजर आईए स्माइल कीजिए कॉंफरेंस दिखाईए ट्रेनिंग एटेंड कीजिए स्किल्स डॉलब कीजिए ताकि आपके साथ लोग जॉइंग करना चाहें तो जो रियल प्रॉलम है वो क्या है इंडस्टी पर भरोसा नहीं है या कमनी पर भरोसा नहीं है तो उसको हम बाता है जिसके वेक्राशिट परोशाब होड़ेंगे या मुझे नहीं पता था मैं इनेक्स्पिरिंशन लम उससे कुछ Gलती हुई कोई बात नहीं लेकिन आज के बाद ऐसा नहीं होगा हम करेंगे तो अपनी गलती मान लेना भी भाधुरी है मान लीजिए कि हम उस से five है पास में लेकिन दुबारा नहीं होगी और दुबार हीजिए मत कभी भी strategy क्या होनी चाहिए plan show करने के टाइम पर भी objection handling के टाइम पर भी closing के टाइम पर भी आपको सुनना ज्यादा है जान से सुनना है prospect की बात को राइट दूसरा objection handling का एक सबसे अचा तरीका है feel felt found ट्रिपल F formula feel felt found जब बोलता है कि मेरे पास time नहीं है और उस पर अटक गया हो तो मैं समझ सकता हूं मैं समझता हूं मुझे पता है कि हाँ बिजी है लेकिन मेरे साथ भी ऐसी प्रावन थी relate to his objection या तो आपनी खुद की example या आपने applying का example या आ जूट नहीं बोलना है तो कोई ऐसे example के साथ में उसको समझाईए अगर बोलता मेरे पास time नहीं है तो हां मैं समझ सकता हूं मैं आपकी बात को appreciate करता हूं आप बिजी है मैं मानता हूं और आप बड़े important आदमी है आपकी link बड़े अच्छे हैं आप बड़े ambitious हैं और आप यही तो बड़ी अच्छी quality है आप के अंदर लेकिन मुझे भी यही हालती मैं भी ऐसा ही था या मेरा आप लाइन या मेरा डाउन लाइन वह भी बड़ा बिजी था वह भी बड़ा बिजी दाता था वह भी भागदोड करता था उसकी भी हाथ ऐसी थी उसको फिर मेरे senior से मै ने मिलवाया या मुझे मेरे senior ने समझाया या मैंने अपनी टीम के उस बंदे को समझाया कि देखो कब तक आप इतनी महत कर पाऊगे कितनी दिन तक इतने धागदोड कर पाऊगे कब तक आप 10 गंटे 12 गंटे 15 गंटे काम कर पाऊगे कभी ने कभी तो ठक जाओगे और अच्छी खासी इंकम करता है उसके पास पैसा भी है एद उसके पास टाइम भी है तो लेट किजिए उसने मुझे बताया और फिर मुझे समझ में आया तो मुझे समझ में आया और मुझे पता लगा आउप कि हाँ ऐसा संभव है पहले फील कीजिए फिर फेल्ट कीजिए पताया तो मैं मान गया और फिर मुझे लगा कि हाँ बिर्कुल सजी बोल रहा है अगर थोड़ा थोड़ा टाइम अगर एक्स्ट्रा लगा दिया जाए तो टाइम लिवरेजिंग हो सकती है तो टाइम हूँ वो बोलता मेरे पास पैसे नहीं है तो हां मैं समझ सकता हूँ कि आपका हाथ तंग है मुझे पता है कि आपकी इंकम में थोड़ी से दिक्कत चल रही है आपके खर्चे बहुत जादा आपकी जिम्मदार यह बहुत जादा है इसलिए मेरा भी हाल यही था अपने उप है आपके जान पचान है आप कहीं ने कहीं से इतने पैसे तो अरेंज कर ही सकते हैं और अगर आप नहीं करेंगे तो एक बहुत बड़ी अपरचुनटी आप खो देंगे और इतनी बड़ी अपरचुनटी को आप खोना नहीं चाहेंगे मैं जानता हूँ उसके बाद मैंने क वाला फॉर्मॉला हमेशे इस्तिमाल कीजिए इसकी प्रेक्टिस कीजिए नेक्स्ट स्टोडी टेलिंग मैंने बताया ना कि अब्जेक्ट जो भी है उसका उससे रिलेटेड कोई एक्जामपल दीजिए अपनी स्टोरी या अपने डाउन में किसी की रियल स्टोरी बताईए इसके साथ और करेक्ट हो सके जो समस्चा उसकी है वही समस्चा किसी और की थी उसको कैसे हैंडल किया गया और उसका समधान कैसे निकला यह आप उसको बताईए अपने प्रियल इश्यू होते हैं अपको पता है मैंने आपको पता गहां नहीं है या आपके आपर भरोसा नहीं है कुष में den wordt यानि कि kased कि कमी मियां कि मोटिवेशन की कमी है पूश करने कि ज commerce है तो एसे वे प्रिस प्रिफेट को पांप साल पेशी लेगी कि शोच देखिए आप पांप साल पहले कहां थे साल पहले आप कैसी गाड़ी में शब्रक्रते थे पांफ साल पहले आपकी लाइफ कैसी थी आपका lifes identify थे अब सफेले पैले बीव 002 पर कई नीकाम पांस के ति पांस सालों में पांस कैसे त्हें आज कैसे हैं बदलाओ कैसा आया किपा बदलाओ कि अगले पॉइट चायाग अगर वही नोकरी करते रहे लोए गंटे मेंट करते रहें कि जिन से भी बढ़ेगी दिरने बढ़ेगा अगिlı घंज को कि यह Арne तो अगले पांस सालों में क्या बदलावाने वाला है अगर आप बदलाव चाहते हैं अपनी लेना पड़ेगा एक मुश्किल फैसला आपको करना पड़ेगा और यह फैसला करने का वक्त है आपके पास बहुत शांदार अपोच्छनटी आपके पास एक शांदार मोगा है हैं और उसको मोटिवीट कीचे निए और उसको नीजब होती है उसको जग जोड़ने के बाद कदने के बाद कुछ शांदार बात बोलने के बाद हुछा अमेजिंग बात इसके दिमाग में घुजने dw пр गुजने के बाद, उसको जगजोर करने के बाद, उसकी नींद उडाने के बाद, कुछ भी अमेजिंग बोलने के बाद, कुछ शनों के लिए चुप हो जाईए, कुछ शनों के लिए चुप हो जाईए, और इंजार कीजिए कि वो बोले, उसका इंजार कीजिए वो बोले, ब पता है कुछ बताइए अगर नहीं बोलता है तब आपने उसको छेड़ना पड़ेगा लेकिन आगर कुछ आपने अमेज जिंग बोला है जो मैंने थूर देरे बोला था कि देखिया 5 साल पहले आप जैसे थे आज भी वैसे ही है कि आगले 5 साल भी आप हैS पांस साल पहले भी आपका बेटा स्कूल में पटता था आज भी उस्कूल में पढ़ता है चाहते हैं पर पैले भी आपका स्कूल में जाए पाइसल ही चाहते हैं यहाख पर उसको बोलें और उसको बोलेगा कि हां आप सहीart करए है बदलाओ तो करना पड़ेगा मुस्कीर कुछ ऍेस्ट कुछ एक्स्टा ने ठाटा करना पड़ेगा और वहीं आप चाहते हैं जो भी बोलेगा प्रागनेंट को ना हrinा जो आप बोलवाना चाहते हैं लगातार बोलते मत रहिए कुछ भी अमेजिंग बात बोलने के बाद कुछ शांदार बात बोलने के बाद कुछ सेकंड के लिए चुप हो जाईए और उसको बोलने दीजिए उसका रेस्पॉंस देखिए जो रेस्पॉंस आएगा बहुत कि ठीक है आपके पास टाइम नहीं है ठीक आपके पास पैसे नहीं है ठीक है कि तुर्ण बैंगे हो सकते हैं ठीक है कि आपको लगता है कि मुस्किल है लेकिन क्या रास्ता कोई और है जो आप चाहते हैं क्या कहीं से मिल जाएगा जो आपको लाइफ में परिवर्तन इसके पास क्या है और जो पर जंदारिया जो पर जब्स करना पड़ेगा है। जोड लीजिये, जितना उसके पास में है और जितना वो अगले कुछ सालों में जमा कर लेगा, क्या वो समंद मिलाकर उतना हो जाएगा, जितना उसको चाहिए. इसको बोलते हैं balance seat बनाना, आप देखेंगे कि जो उसके पास में है, और जो उसको चाहिए, उसमें जमीन आस्म वल्हाज जाएंगे पयसे कायां से लाएंगे अपना मकान खरीदने के लिए पैसे कासे लाएंगे के साथ करतों लेंगे लिएये और जैसे आपके साथ जाएंगे कि याँ पर में यह कर लिया होता कासOWIT कर लिया होता कास मैंने ऐसा ना किया होता आज मेरा अच्छी घुती ऐसे जाना चाहेंगे या खुस्की खुस्की से मैं आज़ आए उन रही है उन पाए और में थे खुब इंज़य किए मैं रहे होते हैं ऑप रहते हो तक कि अपने रेटायर्मेंट इसे पिता है मुझे कुछ नहीं चाहिए लाइफ में मैं सटिस्पाइड था ऐसी जिंद्री चाहिए या वैसी वाली चाहिए जो जहाते लोगों की होती है अगर वैसी वाली चाहिए और आप सेफशाप करने से से मना कर रहे हैं या नहीं करना चाहते हैं तो मुझे बताइए कौन सा रास्ता है जिससे कि आपकी जिमिदारियां आपकी जरूरते आपके सपने आपकी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी और फिर प्रेग्नेंट पॉस फिर चुप कुछ सेकंड के लिए जवाब क्या आएग आपको लगता है कि आपकी इंकम नहीं आ रही है तो आपको अपनी महत का पूरा पैसा नहीं बिला उतनी महत करके आप सब्सक्राइब के सेल निकाल सकते हैं लेकिन हम जल्दी से संडर कर देते हैं जैसे उसे बोला मेरे पास पैसे कम है हम माल लेते हैं सो ऐसा मत कीजिए हैर भीवीज की सेल पर फोकस कीजिए आप याद कीजिए मैं यह बात मैं छोड़ दिया था कि जब आप कुछ खरीदने जाते हैं मैं दोबारा उस बात प्यार हो जो मैंने बीच में बात करूंगा आपको मैं समझाना चाहता हूं जब भी आप कुछ शॉप 500 चीजे रखी होंगी क्या दुकान दार आपको सारी चीजें दिखाता है कि डबशकर और आपको सब कुछ नहीं दिखाता है अपनी फूरी दुकान नहीं दिखाता है और आप से पहले ही जाना चाहता कि आपको क्या चाहिए आप उसको कहते हैं, कि मुझे अपनी वाइफ के लिए एक हार चाहिए. तो सिर्फ आपको हार दिखाता है, वो पूषता है, डायमट का चाहिए य julrie नहीं दिखाता है, कि विखाता है कि आपको दुनिया बर की बैंगर इस नहीं दिखाता है ब कॉन से वाले इस से पूंच के- मुझत और रहे ही दिखाता है आपको बन्यान भी दिखाए आपको शूट भी दिखाए आपको शूट भी दिखाए आपको ट्राउजर भी दिखाए आपको कोट भी दिखाए आपको बेजर भी दिखाए और सबकुछ आपको दिखाएगा तो आप देखना चाहेंगे क्या आप वो देखना चाहेंगे जो आपको चाहिए इसलिए हम गलती से भी क्वस्टमर को अपने प्रॉस्पेट को सब कुछ ना दिखाएं पहले पता करें कि उसको चाहीए तो बात तो बातों में पता लेकिन सिंगल सिंगल में हो सकता है किसी को लगे कि यह महंगा है या सस्ता है इसलिए उसको बिजनस चाहिए उसका परटमर की को समझे उसको बिजनस चाहिए उसका परटमर का चाहिए जो उसकी नीड है वही दिखाईए एक बाद आपको बोलना चाहता हूँ और उसके साथ मैं आपसे विदा लेना चाहता हूँ जिसके होटों पर हसी और पाउ में चाले होंगे वही लोग अपनी मंजिल को पाने वाले होंगे जितनी मर्जी ट्रेंणिग ले लीजिए जितनी मर्जी नोट szcz बना लीजिए लेकिन अगर आप के चैरे पर स्वाइल नहीं रहेगी और आप यह मायूस रहेंगे हैं और आप काम्याब नहीं होंगे में ख्याएंगे चाहिए और दों काम्याब होने वाल valid को इस फिल्ड मेंनी के लिए स्पाइल के साथ में पौद्री अरिशूर के साथ में डेफिरिटली आप कामियाब होने वाले हैं